नमस्कार बच्चों, कैसे हो? बच्चों, कक्षा दस का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र है जो हम हल करने जा रहे हैं। ये हिंदी विषय का फ़र्स्ट टेस्ट है। टोटल बीस अंकों का है। सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न का एक अंक है और आपको इसे सावधानी पूर्वक हल करके अपने कक्षा अध्यापक को दे देना है। तो हम इसको हल करना शुरू करते हैं। हल करना शुरू करते हैं उससे पहले बच्चों वीडियो को लाइक करें और आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो तथा घंटे वाला बटन भी दबा डालो, जिससे आपको हर वीडियो की सूचना मिल जाए। और अपने अन्य साथी जो दसवीं कक्षा में पढ़ते हैं, उनको भी भेज दो ताकि वो भी इनको अच्छे ढंग से समझ पाए। तो बच्चों, शुरू करते हैं अपने। ये लो बच्चों, महाकवि तुलसीदास का जन्म हुआ। महाकवि तुलसीदास का जन्म हुआ था। तो बच्चों, महाकवि तुलसीदास के जन्म की बात करते हैं तो ये है 1532 बच्चों, पंद्रह सौ चौवन, पंद्रह सौ अट्ठावन कई ऑप्शन है इनके, कोई फिक्स नहीं है, परंतु अपने 1532 मानते हैं। अगला है तुलसीदास जी के गुरु कौन माने जाते हैं? तुलसीदास जी के गुरु कौन माने जाते हैं? नरहरिराम, हरिहरदास, नरसिंह राम, नरहरिदास। तो ये आपका बच्चों the number उत्तर है, नरहरिदास। अगला प्रश्न है अपना, रामचरितमानस में कुल कितने कांड है? रामचरितमानस में कितने कांड है? पाँच, छह, सात, नौ। कितने हैं? सात। वो कौन से कांड है? जैसे बाल कांड, अयोध्या कांड, उत्तर कांड, रामायण कांड, किष्किंधा कांड, इस प्रकार से आपके सात कांड है। प्रश्न नंबर चार, लक्ष्मण परशुराम संवाद रामचरितमानस के किस कांड में संकलित है? यानी लक्ष्मण और परशुराम आपस में जो वार्तालाप करते हैं वो किस कांड के अंदर है, वो हमें जानना है। तो वो है आपका बालकांड बच्चों। कौन सा कांड है? बालकांड, यानी चौथे का उत्तर है तय। किष्किंधा कांड तो वो सुग्रीव मिलन वाला है, सुंदर कांड लंका वाला है, अरण्य कांड भगवान श्री राम वनवास जाते हैं वो है, और बालकांड के अंदर लक्ष्मण परशुराम का स्वाद संवाद है।
आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ तुलसीदास जी द्वारा रचित नहीं है? ग्रंथ नहीं है, ये ग्रंथ है बच्चों कि इनमें से कौन सा ग्रंथ है वो तुलसीदास जी ने रचना नहीं की। रश्मि रथी, विनय पत्रिका, कवितावली, रामचरितमानस तो और तो है, लेकिन ये आपका रश्मि रथी है, पांचवा का अ उत्तर है। छठे की बात करते हैं, तुलसीदास जी का जन्म किस गांव में हुआ?
आरा, बांदा, राजापुरा और रामपुरा। तो बच्चों वो था राजापुरा, छठा, छठे का स है राजापुरा। तुलसीदास जी का जन्म राजापुरा में हुआ। प्रश्न नंबर सात, धनुष यज्ञ किसके द्वारा आयोजित किया गया था? धनुष यज्ञ किसके द्वारा आयोजित किया गया था? राजा जनक, राजा दशरथ, परशुराम, सदानंद। तो बच्चों राजा जनक यानी सीता के पिता थे राजा जनक, जिन्होंने सीता के विवाह के उपलक्ष्य में यह धनुष यज्ञ किया गया था पहले। और राजा दशरथ भगवान राम के पिता थे और परशुराम जी जो ब्राह्मण थे और भगवान विष्णु के अवतार थे। और सदानंद जी, सदानंद जी है वो राजा जनक के और सीता के गुरु थे। तो बच्चों धनुष यज्ञ का उत्तर है आपका सातवें का अ। आठवें प्रश्न की बात करते हैं, धनुष यज्ञ में किन मुनि विशेष के समझाने पर परशुराम का क्रोध शांत हुआ? यानी उस यज्ञ के दौरान एक ऋषि जो परशुराम जी को समझाते हैं, वाल्मीकि, विश्वामित्र, तुलसीदास, वशिष्ठ। तो आपको आठवें का उत्तर बताना है, वाल्मीकि थे या विश्वामित्र? वाल्मीकि तो वहां थे ही नहीं, विश्वामित्र जी वहां पर थे, तुलसीदास जी नहीं थे और वशिष्ठ जी नहीं थे, केवल विश्वामित्र जी ही थे। जब धनुष भंग हुआ था उस वक्त वहां पर विश्वामित्र जी ही थे, दूसरे सदानंद जी थे जो सीता के जनक के राजगुरु थे। प्रश्न नंबर नौ की बात करते हैं। प्रश्न नंबर नौ, मृगुकुल केतु शब्द पाठ में किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? प्रश्न नंबर नौ, मृगुकुल केतु किसके लिए प्रयुक्त में हुआ है? तो बच्चों वो आपके हुआ है परशुराम के लिए। किसके लिए? परशुराम के लिए। सुनहु राम जही शिव धनु तोरा, सम सो रिपु मोरा, रेगिस्तान की पूर्ति करे। सहस बाहु, बाली, रावण, ताड़का। यानी आपको दसवें का उत्तर बताना है। तो बच्चों वो था सहस बाहु, दसवें का अ। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है? लक्ष्मण परशुराम संवाद किस भाषा में लिखित है? ब्रज, अवधि, संस्कृत, प्राकृत। तो आपका है अवधि भाषा। कौन सी भाषा? अवधि भाषा। रामचरित मानस है वो अवधि भाषा में लिखा गया है तुलसीदास जी के द्वारा। भृगुकुल केतु शब्द में कौन सा अलंकार मुख्यतः प्रयुक्त है? दीपक, उत्प्रेक्षा, अभुनति, उपमा। तो आपके बारहवें प्रश्न का उत्तर क्या है? उपमा। भृगुकुल केतु उपमा अलंकार। आगे बढ़ते हैं। लक्ष्मण परशुराम संवाद में मुख्य रस है श्रृंगार, विप्रलम्भ, रौद्र, वीभत्स। यानी वो संवाद के दौरान आपस में गुस्सा करते हैं तो रौद्र कहेंगे अपने। तेरहवें का उत्तर है स। प्रश्न नंबर चौदह, भुज बल भूमि भूप बिनु किन्हीं पंक्ति में अलंकार है? तो बच्चों भय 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 का बार बार प्रयोग हुआ है, एक ही वर्ण की पुनरावृत्ति होती है और वो होता है आपका अनुप्रास अलंकार। तो आपका उत्तर है अ, चौदहवें का। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। क्षत्रिय कुलद्रोही शब्द किसका, क्षत्रिय कुलद्रोही शब्द किसका विशेषण है? राम, लक्ष्मण, जनक, परशुराम। तो बच्चों वो आपका द उत्तर है। पंद्रहवें का उत्तर क्या है? द उत्तर है कि परशुराम जी ने कई बार क्षत्रिय कुल का नाश किया था। प्रश्न नंबर सोलह, छुई मुई एक पादप विशेष के लिए तुलसीदास जी ने क्या शब्द प्रयोग किया है? कुठारू, पहारू, कुम्हड़बतिया, कुम्हड़बतिया, बाना। तो सोलह नंबर प्रश्न का उत्तर है आपका सी, कुम्हड़बतियां। क्या है? कुम्हड़बतियां। प्रश्न नंबर सत्रह, लक्ष्मण परशुराम संवाद के अनुसार कुठारू किसका शस्त्र विशेष है? लक्ष्मण परशुराम संवाद के अनुसार कुठारू किसका शस्त्र विशेष है? लक्ष्मण, परशुराम, राम, शिव। तो यह है परशुराम का। सत्रह का उत्तर क्या हो गया? ब। कोटि कुलस सम बचनु तुम्हारा पंक्ति में कौन सा अर्थालंकार है? उपमा, उत्प्रेक्षा, दीपक, अनुप्रास। तो ये आपका अनुप्रास अलंकार है। द कोटि कुलस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास है। अठारहवें का द। अब बात करते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न की। उन्नीस नंबर प्रश्न आ गया है, लक्ष्मण परशुराम संवाद में मुख्यतः शैली प्रयुक्त है। विवेचनात्मक, वर्णनात्मक, चित्रात्मक, व्यंग्यात्मक। तो उन्नीसवें का उत्तर है वर्णनात्मक। लक्ष्मण परशुराम संवाद में मुख्यतः शैली प्रयुक्त है वर्णनात्मक। और बीसवां, लक्ष्मण परशुराम संवाद में कौशिक शब्द किन ऋषि के लिए प्रयुक्त हुआ है? परशुराम, गौतम, विश्वामित्र, वशिष्ठ। तो ये हुआ है वशिष्ठ विश्वामित्र जी के लिए। लक्ष्मण परशुराम संवाद में विश्वामित्र जी के लिए प्रयुक्त में हुआ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये आपकी हिंदी की हिंदी की जो प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र है, पहला टेस्ट है वो पूरा हो गया। वीडियो को बच्चों लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे का निशान दबा दे, अन्य साथियों को शेयर कर दे। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा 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 टाटा।